नमस्कार, hello and a very warm welcome to CIET NCERT's live phone in interactive program. My name is Tanvi Khurana और आज नवी कक्षा के सभी छात्र हमारे साथ जुड़ सकते हैं साइंस के यानी कि विज्ञान के इस कार्यक्रम में। आप हमारे साथ पढ़ेंगे Matter in Our Surroundings यानी कि पदार्थ जो आपके आसपास देखने को मिलते हैं। अब इससे जुड़ी जानकारी आपको हमारी मेहमान देंगी। अगर आपके पास कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं, कोई भी ऐसा प्रश्न जो आपके दिमाग में आए, हम तक ज़रूर पहुंचाइए। आप इस वक्त हमें लाइव देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 9 पर और अगर आप हमें फ़ोन करना चाहें तो नंबर होगा 8800440559। ईमेल के माध्यम से हमसे जुड़ना चाहें, अपने प्रश्न हम तक पहुंचाना चाहें तो ईमेल आईडी है dth.class9@ciet.nic.in। इन माध्यमों को हम पूरे कार्यक्रम के दौरान आप तक पहुंचाते रहेंगे टिकर के फॉर्म में, तो इनके माध्यम से, इन ज़रिए के आप अपने सवाल हम तक ज़रूर पहुंचाएंगे। चलिए आपका परिचय करवाएंगे हमारी आज की मेहमान से। हमारे साथ है मिस गरिमा शर्मा। स्वागत है मैम आपका।
Thank you ma'am.
Ma'am है TGT in natural science, government Sarvodaya Kanya Vidyalaya, sector 16, Rohini, नई दिल्ली से। और चलिए इस बातचीत को शुरू करते हैं। मैम, हमारा टॉपिक है Matter in Our Surroundings. तो सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे मैटर यानी कि पदार्थ क्या होते हैं और वो कौन-कौन से मैटर होते हैं जो हमारे आसपास, हमारे Surroundings में हमें देखने को मिलते हैं।
आप अपने आसपास जितनी भी चीज़ों को देख सकते हैं, कोई भी पांच चीज़ों के आप मुझे एक बार नाम बताइए।
हम्म। हम्म, टेबल, कुर्सी, दीवार, अ, और पेन, वाटर बॉटल।
टेबल, कुर्सी, ठीक है, ये हमारा पेन हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है, वाटर बॉटल, ठीक है। तो मैटर क्या है, जितनी भी आसपास हमारी चीज़ें हैं जिनके अंदर मास है, यानी उनके अंदर द्रव्यमान है और जो स्थान घेरती हैं वो सभी मैटर कहलाती हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
Anything that has mass and occupies space is called matter. A matter is made up of, of particles. ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बना होता है। पिक्चर में आपको बहुत सारी, अ, चित्र दिखाई देंगे इमेज में, जिसमें आप अलग-अलग चीज़ों को देख के बता सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप देख पा रहे होगे एक पॉन्ड है, कोई फ्रूट है, ट्री हो गया, सीजर, बर्गर, हैमर, टीवी।
जी।
ये सभी चीज़ें जो हैं, चाहे पानी हो या कोई हथौड़ा है, पेड़ है, इन सब के अंदर द्रव्यमान होता है, कुछ उनका वजन होता है और ये सभी चीज़ें क्या करती हैं, स्थान घेरती हैं, जगह घेरती हैं।
जी। जगह घेरती हैं।
तो इनको हम कहते हैं मैटर।
हम्म।
अब हम बात करेंगे मैटर क्या नहीं है, जैसे कि हमारे इमोशंस, ग्रेविटी, ये क्या है, ये ना तो जगह घेर रही है और ना ही इसके अंदर कोई मास है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो चीज़ें जगह घेरती हैं और जिनके अंदर द्रव्यमान होता है उन्हें हम आसान भाषा में मैटर कह सकते हैं।
हम्म। हम्म।
Now let's understand what are the characteristics of particles of matter. क्योंकि हमने समझा जितना भी हमारे आसपास पदार्थ हैं, जो मैटर है, वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बना है। अब उन पार्टिकल्स की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या उनकी विशेषताएं हैं। Particles of matter have space between them. जो पार्टिकल्स होते हैं मैटर के, जो कण हैं, उनके बीच स्पेस होता है, यानी रिक्त स्थान होता है।
जी।
Particles of matter are continuously moving. जितने भी पदार्थ हैं उसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं वो लगातार मूव करते रहते हैं क्योंकि उनके अंदर काइनेटिक एनर्जी होती है।
हम्म।
Particles of matter attract each other. और जितने भी पार्टिकल्स हैं हमारे, उन, वो उनके अंदर एक आकर्षण बल होता है, इंटरमोलिकुलर फोर्स अट्रैक्शन होता है, जिससे वो आपस में एक दूसरे, दूसरे को बांध कर रखते हैं।
जी। मैम, हम आपसे यहाँ पर जानना चाहेंगे कि अ, जो मैटर आपने पहला हमें विशेषता बताई कि उनके बीच में स्पेस होता है, अ, इसका क्या आप उदाहरण देना चाहेंगी, किस प्रकार से इसे आप एक्सप्लेन करेंगे इस पॉइंट को?
हम्म, बिल्कुल मैम, एक छोटे से एग्जांपल से हम समझेंगे।
जी।
अ, ये हमने एक नॉर्मल पानी लिया है और जो ये पानी है आप देख सकते हो इसमें, अ, द्रव्यमान भी है, वाटर है, इसके अंदर द्रव्यमान है और इसने एक स्पेस भी घेरा हुआ है।
जी। हम्म। जी।
अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करूंगी। ये हमने थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करा, नमक, नमक, नॉर्मल नमक जो हम घर में खाते हैं, उसको जब हमने ऐड करा और जब हम उसको थोड़ी देर स्टर करेंगे, उसको मिलाएंगे, तो हम देखते हैं कि जो हमारे पार्टिकल्स हैं सॉल्ट के, वो इसके अंदर डिसॉल्व हो जाते हैं, घुल जाते हैं।
सॉल्ट यानी कि अ, ना नॉर्मल नमक जो हम घर में खाते हैं। हम्म। जी।
तो वो कहाँ गए? हमने कहा कि पानी जो है, पानी के अंदर नमक डाला और वो घुल गया, तो घुलने के बाद वो कहाँ गया?
हम्म। हम्म।
अब आप देख सकते हो बिल्कुल पानी जो है वो पहले के जैसा क्लियर हो गया। अब इसके अंदर कुछ भी सॉल्ट आपको नहीं दिखाई दे रहा।
नहीं। जी।
तो वो पानी कहाँ गया?
पानी के साथ मर्ज हो गया।
जो सॉल्ट था वो कहाँ गया? पानी के साथ मर्ज हो गया। तो इस एक्टिविटी से हम बता सकते हैं कि जो हमारे पार्टिकल्स हैं वो उनके बीच स्पेस होता है। जो लिक्विड था उसके पार्टिकल्स के बीच स्पेस था जिसको सॉल्ट ने ऑक्यूपाई कर लिया, सॉल्ट उसके साथ जाकर मिक्स हो गया।
हम्म। जी।
अब हम बात करते हैं, ये तो हमने समझा हमारे मैटर क्या हैं, करेक्टरिस्टिक फीचर्स हो गए। अब मैटर के टाइप्स क्या हैं, कितने टाइप्स के मिलते हैं। हम फिजिकली, अ, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे, केमिकल प्रॉपर्टीज़ हमारे इस चैप्टर में नहीं है। तो अगर हम फिजिकली स्टेट्स ऑफ मैटर को डिवाइड करें तो हम तीन मेन पार्ट में उसको डिवाइड कर सकते हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस, यानी कि ठोस, द्रव और गैस।
हम्म।
अभी हमने समझा था कि जो हमारे पार्टिकल्स हैं उनके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो बहुत ही ज़्यादा। तो आप सॉलिड्स में देख सकते हो कि जो पार्टिकल्स हैं हमारे जितने भी सॉलिड, अ, पार्टिक जो सॉलिड हमारी ऑब्जेक्ट्स हैं उनके जो पार्टिकल्स हैं वो बिल्कुल टाइटली एक दूसरे से चिपके हुए होते हैं, उनके बीच बहुत ही कम स्पेस होता है, ना के बराबर स्पेस होता है। फॉर एग्जाम्पल आप अपने घर में कोई भी चीज़ देखते हो, मान लो टेबल है, टेबल को अगर आप दबाते हो तो वो नहीं दबती, क्योंकि जो वो पार्टिकल्स जिन पार्टिकल्स से मिलकर बनी है उसके जो हैं पार्टिकल्स आपस में एक दूसरे से इतने ज़्यादा चिपके हुए हैं कि उनके बीच कोई भी स्पेस नहीं है। लिक्विड में जो पार्टिकल्स होते हैं थोड़े स्कैटर्ड होते हैं और गैसेस में बहुत ज़्यादा दूर-दूर होते हैं। अब हम इसके आगे समझेंगे कि अलग-अलग जो स्टेट हैं, जैसे कि सॉलिड स्टेट यानी कि ठोस अवस्था, उसकी क्या विशेषताएं हैं।
हम्म।
सबसे पहले जितने भी ठोस होते हैं उनकी एक डेफिनेट शेप होती है और उनकी एक बाउंड्री होती है, निश्चित उनका आकार होता है और उनकी एक स्पष्ट सीमाएं होती हैं, यानी कि जो उनकी बाउंड्री है उसको हम कंप्रेस करके या दबाकर हम बढ़ा नहीं सकते। मान लो हमारे पास एक ये मार्कर है, उस इस मार्कर को अगर मैं दबाऊंगी तो दबाने से ना तो इसकी शेप चेंज हुई होगी और ना ही इसकी जो बाउंड्री थी वो ही बदलेगी।
हम्म।
तो सॉलिड्स के मामले में या सॉलिड्स के बारे में हम ये कह सकते हैं कि इनकी शेप जो होती है वो फिक्स होती है और फिक्स्ड बाउंड्रीज होती हैं। इनका जो वॉल्यूम होता है वो भी सेम होता है।
हम्म।
हाईली डेंस्ड होते हैं क्योंकि जो इनके पार्टिकल्स हैं वो आपस में एक दूसरे से चिपके हुए होते हैं, डेंसिटी इनकी बहुत ज़्यादा होती है। स्लाइटली कंप्रेसिबल, कंप्रेस इनको हम बहुत ही कम कर सकते हैं, बहुत ही एक्सेप्शंस हैं कुछ जिसमें हम कह सकते हैं कि जो सॉलिड्स हैं हम उनको कंप्रेस कर सकते हैं। उसका एक एग्जाम्पल है हमारे सामने स्पंज। आपने स्पंज देखा होगा।
जी।
स्पंज जो है हमारा सॉलिड है क्योंकि उसकी एक डेफिनेट शेप है और उसकी डेफिनेट बाउंड्री है, लेकिन उसके जो पोर्स होते हैं उसके बीच कुछ स्पेस होता है जो एयर ने ऑक्यूपाई करके रखा होता है।
हम्म।
जब हम उसको प्रेस करते हैं वो अपनी शेप चेंज कर लेता है, लेकिन जैसे ही हम प्रेशर हटाते हैं तो वो वापस से अपनी शेप में आ जाता है।
हम्म।
जितने भी हमारे सॉलिड्स होते हैं, जब उनके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया जाता है तो वो अपनी शेप चेंज नहीं करते, वो टूट जाते हैं। इसको हम समझेंगे एक एग्जाम्पल से, जैसे हम चौक, चौक है, चौक जो है उसकी एक फिक्स्ड शेप है, फिक्स उसका वॉल्यूम है और फिक्स ही उसका बाउंड्री है।
जी। हम्म। हम्म।
जब हम उस पर एक्सटर्नल फोर्स लगाएंगे तो जो चौक है वो दो हिस्सों में टूट जाएगा, लेकिन वो अपनी शेप चेंज नहीं करेगा। तो ये हमारी जितने भी ठोस पदार्थ हैं उनकी विशेषताएं हैं।
जी।
अब हम समझेंगे कि जो हमारे द्रव हैं यानी कि हमारा लिक्विड जो है उसकी क्या विशेषताएं हैं।
जितने भी लिक्विड्स होते हैं उनकी कोई भी डेफिनेट शेप नहीं होती। लिक्विड्स जो होते हैं उसको जिस भी कंटेनर में डाला जाता है वो उसी कंटेनर की शेप ले लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये लिक्विड मैंने एक छोटे से ग्लास में लिया है तो इसने इसकी शेप ले ली। इस लिक्विड को मैं इस बॉटल में डालूंगी तो वो इस बॉटल की शेप ले लेगा। तो जो लिक्विड्स होते हैं उनको जिस भी कंटेनर में डाला जाता है वो उसकी शेप ले लेते हैं। लिक्विड्स का एक डेफिनेट वॉल्यूम होता है, इनका वॉल्यूम चेंज नहीं होता। इनकी जो डेंसिटी होती है, यानी इनके जो पार्टिकल्स होते हैं जिनसे मिलकर बने होते हैं, वो मीडियम टू हाई डेंस होते हैं क्योंकि इनके बीच कुछ स्पेस होता है। अभी हमने सॉल्ट और पानी वाली एक्टिविटी से देखा, क्योंकि जो सॉल्ट था वो डिसॉल्व हो गया, तो वो डिसॉल्व होने का कारण यही था कि सॉल्ट जो है वो सॉलिड का एग्जाम्पल है और जो हमारा वाटर है वो लिक्विड है।
हम्म।
लिक्विड क्या होते हैं? जो फ्लो कर सकते हैं।
जी।
तो वाटर के बीच जो पार्टिकल्स थे उनके बीच स्पेस था, उनके बीच थोड़ा डेंसिटी कम थी पार्टिकल्स की, जिस कारण से उन्होंने वो स्पेस को ऑक्यूपाई कर लिया। लिक्विड जो होते हैं वो स्लाइटली कंप्रेसिबल होते हैं। Solid, liquid and gases can diffuse into liquids. जितने भी ठोस, द्रव और गैस हैं ये पानी में डिफ्यूज हो जाते हैं, लिक्विड में डिफ्यूज हो जाते हैं। और जो रेट होता है डिफ्यूजन का in liquids is higher than that of solids, क्योंकि सॉलिड्स में डिफ्यूजन नहीं होता, डिफ्यूजन जो होता है वो लिक्विड में होता है, तो जो रेट होता है वो हायर होता है।
जी। जी मैम, हम इस लास्ट पॉइंट को थोड़ा बेहतर समझना चाहेंगे। जब आपने कहा लिक्विड, सॉलिड और गैसेस डिफ्यूज इनटू लिक्विड्स, तो ये किस प्रकार पॉसिबल है?
हम्म हम्म। जैसे अभी हमने एग्जांपल लिया, जो नमक और चीनी के क्रिस्टल्स हैं उनको हम सॉलिड क्रिस्टल सॉलिड में कंसीडर करते हैं।
जी।
तो जो हमारा पानी है, जो लिक्विड है, उसके अंदर ये चीज़ें मिक्स हो जाती हैं, घुल जाती हैं।
जी।
लिक्विड के अंदर लिक्विड भी मिल जाते हैं, जैसे हम कोई भी रूह अफ़ज़ा या कुछ भी ऐसी हम अगर कोई मिक्स करते हैं, नींबू पानी लेते हैं, नींबू का रस होता है, नींबू का रस अगर हम पानी में डालते हैं तो पूरी तरह उसके अंदर वो घुल जाता है, यानी लिक्विड के पार्टिकल्स लिक्विड में मिक्स हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
ठीक उसी तरह जो हमारी गैसेज हैं, जैसे कि सी ओ टू, कार्बन कार्बन या आप ऑक्सीजन कह सकते हो, वो भी हमारे लिक्विड में मिक्स हो जाती है, क्योंकि जो हमारे एक्वेटिक हमारे जो एनिमल्स हैं वो कहाँ से अपनी जो जीवन के लिए उनको ऑक्सीजन चाहिए वो कहाँ से लेते हैं, क्योंकि जो ऑक्सीजन गैस होती है वो डिज़ोल्व हो जाती है हमारे वाटर में।
हम्म।
तो इसलिए हम कहते हैं कि जो सॉलिड हैं, लिक्विड हैं और गैसेस हैं, ये तीनों ही हमारे लिक्विड में डिफ्यूजन ये दिखाते हैं।
जी।
नेक्स्ट हम समझते हैं गैस, गैसियस स्टेट।
अब जो गैसेस हैं, क्या आपने कभी किसी गैस को अपनी आँखों से देखा है?
नहीं।
सिर्फ महसूस कर सकते हैं।
जी।
तो इनकी कोई शेप नहीं होती, डेफिनेट शेप और डेफिनेट वॉल्यूम नहीं होता इनका। Low density as compare to solid and liquid, क्योंकि जो हमारी गैसेस हैं उनका जो डेंसिटी है, जो उसके पार्टिकल्स हैं, वो बहुत ही ज़्यादा दूर दूर होते हैं और दूर होने के कारण उनकी डेंसिटी बहुत ही ज़्यादा लो होती है।
हम्म।
हाईली कंप्रेसिबल, इनको हम कंप्रेस कर सकते हैं सबसे ज़्यादा।
जी।
No strong attractive forces between particles. अब क्योंकि पार्टिकल्स जो हैं वो बहुत दूर दूर हैं, पास पास नहीं हैं, तो इसलिए जो इनके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ही कम या ना के बराबर होता है।
नहीं है।
कुछ एग्जाम्पल्स हैं हमारे गैसेस के, जैसे एलपीजी गैस जो हम अपने घर में यूज़ करते हैं, लिक्विड पेट्रोलियम गैस, और जो हम अपने व्हीकल्स में यूज़ करते हैं सीएनजी गैस। ये कंप्रेस्ड फॉर्म है, क्योंकि जो हम अपने सिलेंडर में यूज़ कर रहे हैं तो गैस को कंप्रेस कर कर हम अपने सिलेंडर्स में या जो हॉस्पिटल में ऑक्सीजन गैस यूज़ होती है उसको हम कंप्रेस करते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम गैस का अगर एक एग्जाम्पल देना चाहेंगे, हम आपसे जानना चाहेंगे कि गैस में क्या वेट होता है और साथ ही साथ क्या गैस जो स्पेस है वो ऑक्यूपाई करती है, क्योंकि गैस हमें दिखती है नहीं।
हाँ मैम, हाँ दिखती नहीं है। तो इसके लिए हम एक छोटी सी एक्टिविटी करेंगे। ये हमारा एक बैलून है। बैलून में अभी आप देख रहे हो इसमें हमने कुछ नहीं करा, इसके अंदर कोई एयर नहीं है।
नहीं।
जैसे ही मैं बैलून को हवा भरूंगी इसके अंदर, मैंने थोड़ी सी इसके अंदर हवा भरी, तो ये गैस जो इसके अंदर पार्टिकल्स थे, गैस के पार्टिकल्स, उन्होंने ये स्पेस ले लिया।
हम्म। हम्म।
अब इसके अंदर क्या है, गैस भर गई है।
गैस। हम्म।
तो हम कह सकते हैं कि जो गैस है उसकी भी कोई फिक्स्ड शेप नहीं है।
हम्म।
इसको मैंने इस बैलून में भरा तो उस गैस ने इस बैलून की शेप ले ली। मैं किसी सिलेंडर में भरूंगी तो वो उसकी शेप ले लेंगे। ठीक है, तो हम कहते हैं कि गैस में कोई शेप नहीं है।
हम्म। नहीं।
एक और हम एक्टिविटी करेंगे ये दिखाने के लिए कि जो हमारे पार्टिकल्स हैं वो कितने छोटे हैं।
हम्म। जी।
अभी हमने पार्टिकल्स की बात करी कि जो हमारे जितने भी मैटर है, जो हमारे आसपास चीज़ें हैं, वो सभी पार्टिकल्स से मिलकर बनी हैं। अब ये पार्टिकल्स कितने छोटे हैं, क्योंकि हमें दिखाई तो देते नहीं हैं, उसके लिए हम एक छोटी सी एक्टिविटी करेंगे। ये मैं एक नॉर्मल जो पानी था उसमें थोड़ा सा पोटेशियम परमैंगनेट डाल रही हूँ। अब ये जो पानी का कलर है एकदम डार्क पर्पल हो गया।
पर्पल हो गया है।
अब इसमें से बहुत ही कम अमाउंट थोड़ा सा इसमें पानी लेंगे और इस जो सॉल्यूशन था हमारा पोटेशियम परमैंगनेट का, कुछ ड्रॉप्स हम इसमें डालेंगे। अब जो ये हमारा कलर है, क्या आप इसमें चेंज देख पा रहे हो?
जी।
ये डार्क पर्पल था और हमने कुछ बूंदें डाली इसकी पानी की, तो ये कैसा हो गया?
Light purple.
Light purple. अब मैं एक और थोड़ा सा दूसरे ग्लास में पानी लेती हूँ, अप्रॉक्सीमेटली उतना ही पानी। और अब जो ये वाला सॉल्यूशन है इसमें से मैं थोड़ा सा पानी इसमें डालती हूँ। ये हम इसको थोड़ा सा, अब जो इसका कलर है वो उससे भी लाइट हो गया, लेकिन वो जाएगा नहीं।
लाइट है।
तो अगर हम तीनों में कंपैरिजन करके देखें तो इसमें जो हमने पोटेशियम परमैंगनेट के पार्टिकल्स डाले थे वो थोड़े ज़्यादा डाले थे तो डार्क हो गया, लेकिन जब हमने थोड़ा सा इसमें से अप्रॉक्सीमेटली फाइव एम एल या सेवन एम एल लिया इसमें, तो उसका कलर जो है वो लाइट होता जाएगा, लेकिन जो पार्टिकल्स हैं वो पूरी तरह नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो जो पार्टिकल्स होते हैं उनका साइज़ इतना छोटा होता है कि बहुत कम क्वांटिटी में भी वो अपना इफेक्ट दिखाते हैं।
हम्म।
तो इस एक्टिविटी से हमने यही दिखाया है कि जो हमारे साइज़ ऑफ पार्टिकल है, अ, मैटर का, वो बहुत ही छोटा होता है।
जी।
अब हम समझेंगे क्या जो ये मैटर है, जितने भी हमने बात कर ली पदार्थों की, क्या ये सब अपनी शेप चेंज कर सकते हैं, क्या इनके आकार में कोई चेंजेस हो सकते हैं? तो हम वाटर का एग्जाम्पल से समझेंगे। जो वाटर है it exist in three states of matter. जो हमारा पानी है वो तीन अलग-अलग स्टेट्स में एग्जिस्ट करता है, लिक्विड, सॉलिड एंड गैस। अगर सॉलिड होगा तो हम उसको आइस कह देते हैं, क्योंकि हम फ्रिज में उसको जब जमाते हैं तो नॉर्मल वाटर जो होता है वो आइस में कन्वर्ट हो जाता है। लिक्विड जो हमारा नॉर्मल वाटर हम पीते हैं घर में। And third one is gas, क्योंकि जब हमारा पानी भाप बन के उड़ जाता है तो हम कहते हैं कि वो एक गैस स्टेट है। जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं सॉलिड्स का, तो काइनेटिक एनर्जी जो पार्टिकल्स के बीच में है वो भी इंक्रीज हो जाती है। हमने समझा था जो पार्टिकल्स हैं हमारे, अ, जितने भी हमारी ऑब्जेक्ट्स हैं, जितने भी हमारा मैटर है, सॉलिड, लिक्विड या गैसेस, उनके बीच वो पार्टिकल्स के बने हैं, ठीक। और जो पार्टिकल्स हैं वो लगातार मूव करते रहते हैं, वो स्टेशनरी नहीं होते, वो लगातार मूव करते हैं। और मूव करने का कारण क्या होता है, क्योंकि उनके अंदर काइनेटिक एनर्जी होती है। तो जब हम, अ, आइस को गर्म करते हैं तो जो उसके अंदर पार्टिकल्स होते हैं उनको एनर्जी मिलती है, उनको हीट मिलती है और वो स्पीड से मूव करना शुरू कर देते हैं। और जब वो मूव करते हैं तो वो अपने आसपास की जो वॉल्स होती हैं उस पर एक प्रेशर अप्लाई करते हैं।
Energy supplied by heat overcomes the force of attraction. जो हमने एनर्जी सप्लाई करी है अगर आइस को गर्म करने के लिए, तो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है सॉलिड्स के बीच में वो क्या होता है, कम हो जाता है। और जो पार्टिकल्स थे सॉलिड के, उन्होंने उनकी एक फिक्स्ड पोजीशन थी, वो अपनी फिक्स्ड पोजीशन को छोड़कर फ्रीली मूव करना स्टार्ट कर देते हैं।
शुरू कर देते हैं
और एक ऐसा स्टेज आता है when solid melts and converts into liquid, यानी कि जो हमारी बर्फ है वो किस में बदल जाती है, लिक्विड में, यानी हमारे पानी में बदल जाती है।
लिक्विड में।
और उसको हम कहते हैं कि पानी सॉरी बर्फ जो है वो पिघल गई, मेल्टिंग पॉइंट, तो इसको हम कहेंगे मेल्टिंग पॉइंट।
हम्म।
सेम इसी तरह जब हम सप्लाई करेंगे हीट वाटर को, आपने देखा होगा अगर बचपन में हम एक एक्टिविटी करते थे कि हमने एक पतीला लिया, उसमें पानी रखा और गैस ऑन करके उसके ऊपर एक प्लेट ढक दी।
जी।
तो प्लेट ढकने के बाद हम उस पर वाटर वेपर्स देखते थे।
हम्म।
तो वो किस कारण से होता है, क्योंकि जब हमने वाटर वेपर वाटर को हीट दी है तो जो उसके पार्टिकल्स हैं उनके अंदर काइनेटिक एनर्जी आ गई, वो जल्दी जल्दी मूव करना शुरू कर देते हैं और उसके कारण जो उनकी एनर्जी है वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को कम कर देती है और जो हमारे लिक्विड के पार्टिकल्स हैं वो किस में बदल जाते हैं, गैसियस स्टेट में। इसको हम कहते हैं लिक्विड का melting point, sorry boiling point. इसको हम कहते हैं बॉइलिंग पॉइंट कि किस टेम्परेचर पर हमारा वाटर बॉईल होता है। जो हमारा वाटर होता है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर फ्रीज हो जाता है, उसको फ्रीजिंग पॉइंट कहते हैं। और जो हमारा वाटर है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर बॉईल होता है तो उसको हम बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं।
जी।
ये हमारा एक इंटर कन्वर्जन है, जितने भी हमारे स्टेट हैं क्या वो आपस में बदल सकते हैं। तो अगर हमारा सॉलिड लिक्विड में ना जाकर डायरेक्ट गैस में आ जाता है तो उसको हम कहते हैं सब्लिमेशन।
हम्म।
इसका एक एग्जाम्पल हम समझ सकते हैं आ, कपूर से। कपूर या जो नेफ्थलीन बॉल्स होती हैं जो हम कपड़ों में डालते हैं, तो उसमें क्या होता है, वो सॉलिड फॉर्म में होती हैं।
जी।
कपूर में हमारा कैम्फर जो होता है, दोनों ही हमारे सॉलिड स्टेट में होती हैं, लेकिन वो लिक्विड स्टेट में आए बिना, मेल्ट हुए बिना डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट हो जाती है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं सब्लिमेशन। ठीक उसी तरह से अगर गैस लिक्विड स्टेट में आए बिना डायरेक्ट सॉलिड में बदल जाती है तो उसको हम डिपोजिशन कहते हैं।
तो इसी के साथ मैम हम आपका धन्यवाद करना चाहेंगे। हमने समझा मैटर के कैरेक्टरिस्टिक्स, हमने समझा हमारे आसपास कितने सारे Surroundings में मैटर होते हैं, पदार्थ होते हैं और किस तरह से हम उन्हें गैसियस फॉर्म में होते हैं तो नहीं देख सकते।
अलग अलग, हाँ, अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस.
बिल्कुल। तो इस सारी जानकारी के लिए हम आपका धन्यवाद करना चाहेंगे, आपने अपने समय दिया।
Thank you ma'am.
Thank you so much.
धन्यवाद हर उस दर्शक का जो हमारे साथ जुड़े और हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। किसी भी कारणवश अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसे दोबारा भी देख सकते हैं। NCERT OFFICIAL हमारा You tube Channel है, थोड़ी देर में आप के लिए इसे अपलोड कर दिया जाएगा, आप वहाँ पर इसे देख सकते हैं इस कार्यक्रम को। और इसी के साथ कहीं मत जाइएगा क्योंकि विद्या चैनल्स पर बहुत सारे कार्यक्रम हैं आप सभी के लिए। अगला जो कार्यक्रम हम लेकर आने वाले हैं वो आप देख सकते हैं ई विद्या चैनल नंबर छः से लेकर चैनल नंबर बारह तक, और वो हमारी वेबिनार सीरीज़ होगी। तो आप देखते रहिए हमारे चैनल्स और अपने सवाल भी साथ ही साथ हम तक पहुंचाते रहिए। इसी के साथ विज्ञान का एक कार्यक्रम जहां हमने बातचीत की मैटर्स इन आवर Surroundings समाप्त करते हैं। आप अपना ध्यान रखिएगा। Have a nice day ahead. I am Tanvi Khurana and I will take a leave of you. Thank you. नमस्कार।